नमस्कार, स्वागत है आपका prime tv पर श्वेता के साथ में। आप देख रहे हैं प्रोग्राम शख्सियत, जिसमें हर बार हम आपको एक नई शख्सियत से रूबरू कराते हैं। पिछले एपिसोड में हमने बात की थी कौशल किशोर जी से। आज हमारे साथ मौजूद हैं बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री Satish Dwivedi जी से। आज उनसे सीधे जानेंगे उनकी जर्नी के बारे में कि आज तक का उनका सफर कैसा रहा। तो आइए सीधे बात करते हैं बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री Satish Dwivedi जी से। सर, आपका हमारे prime TV के शो शख्सियत में बहुत बहुत स्वागत। सर, हर बार हम लोग शख्सियत में जितने भी शख्सियत रहते हैं तो हम उनकी जर्नी पे बात करते हैं कि कैसा रहा उनका पहले दौर से लेकर आज तक का सफ़र। तो आज हम आपके सफ़र पे बात करने वाले हैं। तो सर, जैसा होता है कि परिवार जो होता है वे एक शख्स की नींव होता है, एक आधार होता है। तो सबसे पहले हम आपके परिवार की पृष्ठभूमि जानना चाहेंगे कि किस तरीके की आपका पारिवारिक जीवन रहा और जो स्टार्टिंग था, आपका फैमिली बैकग्राउंड था, उसके बारे में हमें थोड़ा कुछ बताएं।
श्वेता जी, मेरा परिवार एक साधारण किसान परिवार है। मेरे पिताजी शुद्ध रूप से एक किसान थे, इसके अलावा कोई उनका दूसरा व्यवसाय नहीं था। बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे भी नहीं थे। हाँ, एक मामले में ज़रूर मैं सौभाग्यशाली रहा कि कम पढ़े लिखे होने के बावजूद मेरे पिताजी की इच्छा ये थी कि उनके सभी बच्चे पढ़ लिख करके और कुछ अच्छा करें, कुछ अपना समाज में योगदान करें। इसके नाते उनकी प्राथमिकता में हमेशा रहा और उसी बात को ध्यान में रख करके हाई स्कूल की पढ़ाई गांव से पूरी करने के बाद बाहर निकले, सिद्धार्थनगर ज़िले से फिर बस्ती गए, जो हमारा मंडल मुख्यालय था, वहाँ पर हमने एडमिशन लिया इंटरमीडिएट में, ग्रेजुएशन भी वहीं हुआ। फिर उसके बाद पीजी की पढ़ाई के लिए गोरखपुर गए। हालांकि वो कहते रहते थे कि दिल्ली जाओ या कहीं जाओ, उनकी आर्थिक क्षमता भी कोई अधिक नहीं थी, लेकिन वो तो यहाँ तक कहते थे कि ज़रूरत पड़ेगी तो ज़मीन बेच देंगे, लेकिन तुम जहाँ पढ़ाई करना चाहते हो, जहाँ जाना चाहते हो वहाँ जाओ। तो बहुत ही साधारण पृष्ठभूमि से निकल कर आए थे, कोई ऐसी महत्वाकांक्षा भी नहीं थी उस परिवार की, कोई कल्पना भी नहीं करता था कि उस परिवार में कोई विधायक होगा या जनप्रतिनिधि होगा। जैसे जैसे जीवन आगे बढ़ता गया वो मोड़ आता गया। पारिवारिक पृष्ठभूमि बहुत साधारण थी, जैसे सामान्यतः एक लोअर मिडिल क्लास के परिवारों का होता है।
तो सर, जैसे बोला आपने अभी बताया कि शुरुआती दौर काफ़ी संघर्षमय रहा, तो उसको आपने किस तरीके से मैनेज किया, किस तरीके से उसमें समानता बैठाई जिसमें आप शिक्षा के शिखर तक पहुंच पाए?
पढ़ने की ललक थी मन में, पिताजी की इच्छा थी, इस बात को देखते हुए, चूँकि ये, ये बड़ा सपोर्ट था कि मैं पढ़ना चाहता था, पिताजी पढ़ाना चाहते थे। मैंने दिल्ली विश्वविद्यालय में भी प्रवेश परीक्षा दी, मैंने जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में भी प्रवेश परीक्षा दी, उस समय इलाहाबाद विश्वविद्यालय में एडमिशन के लिए कोशिश किया, बीएचयू में कोशिश किया। मतलब वो मैं हर देश के सभी प्रतिष्ठित संस्थानों में जाने का मैंने प्रयास किया, नहीं हो पाया क्योंकि हम लोगों की जो पृष्ठभूमि थी, जो शुरुआती शिक्षा हुई थी वो हिंदी माध्यम के स्कूलों में भी हुई थी, उस कारण से भी। लेकिन परिवार से पूरा सपोर्ट मिला, मतलब परिवार से पिताजी का, माताजी का, सबका ये था कि जहाँ पढ़ना चाहते हो पढ़ो, तो वो ललक थी और परिवार का सपोर्ट था, उसके नाते इच्छा पूरी हुई। पढ़ाई के दौरान धीरे धीरे, चूँकि ग्रेजुएशन की पढ़ाई के दौरान हमारे जो टीचर्स थे वो बड़े आदर्श अध्यापक थे, उनको देख करके मन में ये इच्छा हुई कि हम भी कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में टीचर बने। प्रशासनिक अधिकारी बनने के परीक्षाएं तो दी एक दो बार, साथ के लोग मित्र देते थे इसलिए, लेकिन धीरे धीरे वो इच्छा मन में पनप गई कि मुझे भी उच्च शिक्षा में अध्यापक होना है। और ईश्वर की कृपा से, परिवार वालों की तपस्या से वो सपना भी साकार हुआ। और कठिनाइयाँ आई, जितनी ज़रूरतें थी बाहर रहकर पढ़ाई करने के, जितने धन की आवश्यकता थी, जितना खर्चा था, हमारे साथ के और छात्र ट्यूशन करते थे, लेकिन हमारी आर्थिक स्थिति ये नहीं थी कि हम वो कर सकें। तो जितना कॉलेज में पढ़ाई हो सकती थी उसके भरोसे वो कोशिश की और ईश्वर की कृपा रही कि उसमें सफल रहा। उच्च शिक्षा में अध्यापक बनने की इच्छा पूरी हुई। और गोरखपुर में जब पीजी की पढ़ाई हुई, उसके बाद वहीं बगल में बुद्ध पीजी कॉलेज कुशीनगर में इकोनॉमिक्स का असिस्ट, असिस्टेंट प्रोफेसर बना। और अभी तो चुनाव जीतने के बाद फिर ट्रांसफ़र ले लिया अपने गृह जनपद सिद्धार्थनगर में ही बुद्ध विद्यापीठ डिग्री कॉलेज में अर्थशास्त्र में एसोसिएट प्रोफेसर हूँ, हेड ऑफ डिपार्टमेंट हूँ। अभी तो फिलहाल छुट्टी पर हूँ।
तो आपके अध्ययन के बाद में आपने वही प्रोफेसर का ही वहाँ पे जॉब प्रोफाइल किया, मतलब जिससे अपनी आप जीविका को एक चला सकते थे।
मैं खुद भी टीचर बनना चाहता था, वही पैशन था मेरा। और जैसे ही बन गया शिक्षक उच्च शिक्षा में, तो फिर सारी परीक्षाएं देना छोड़ दिया। वही इच्छा थी, वो मिल गई।
अच्छा सर, ऐसा भी था कि जब तक आपकी नौकरी नहीं लगी थी तब एक बात सुनने के लिए मिली थी कि आपके पिताजी चाहते थे कि आप शादी कर लें। ऐसा क्यों? मतलब क्या, मतलब नौकरी नहीं मिल रही है तो शादी का एक दबाव उन्होंने बनाया था क्या? उनको ऐसा लगता था कि शादी हो जाएगी तो नौकरी भी आपको मिल जाएगी?
नहीं नहीं, ये तो बड़ी अंदर की बात खोज निकाली आपने। ऐसा कुछ नहीं था। मैं मतलब मुझे बेरोजगारी का एहसास करने का अवसर ही नहीं मिला ईश्वर की कृपा से। ये देखिए, गलत परिभाषा बेरोजगारी की दी जाती है। आजकल क्या होता है, कोई हाई स्कूल पास कर लेता है, अभी पढ़ाई कर रहा होता है, उसके बाद भी कोई उससे पूछे क्या कर रहे हो तो कहता है साहब बेरोजगार। बेरोजगारी का ये मतलब नहीं है। बेरोजगारी का मतलब तो ये है कि जब आप काम करने के लिए तैयार हों, काम करने के योग्य हों, काम करने की क्षमता हो, इच्छा हो और उसके बाद भी आपको काम ना मिल रहा हो तो उसको बेरोजगारी कहते हैं। मैं तो अपनी पढ़ाई करना चाहता था, उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहता था। अभी अभी पीजी की पढ़ाई मैंने पूरी की थी, उसके बाद ही यूजीसी की एक परीक्षा होती है, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, जो नेट होता है, जिसको क्वालिफाई करके ही आप यूनिवर्सिटी में या कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर हो सकते हैं। वो परीक्षा जैसे ही मैंने पास की, तुरंत ही दीनदयाल उपाध्याय गोरखपुर विश्वविद्यालय में ही गेस्ट लेक्चरर के रूप में मेरे ही डिपार्टमेंट में जहाँ से मैंने पीजी की पढ़ाई की थी, मुझे गेस्ट लेक्चरर के रूप में अपॉइंट कर दिया गया। और एक सेशन भी अभी नहीं बीता वहाँ तो यूपी हायर एजुकेशन कमीशन से असिस्टेंट प्रोफेसर के रूप में मेरा सिलेक्शन हो गया। तो बेरोजगार रहने का तो अवसर नहीं मिला, इस मामले में मैं सौभाग्यशाली था। शादी की बात जहाँ तक थी वो तो हाई स्कूल पास करने के बाद से ही, जैसे ही मैं थोड़ा बड़ा दिखने लगा तो मेरे पिताजी गांव का जैसा सामान्यतः परिवेश था कि वो कम उम्र में ही बच्चों की शादी करना ही माँ बाप के जीवन का सबसे बड़ा सपना होता था। वो तो हाई स्कूल पास किया तब से शादी का लेकर दबाव रहता था। लेकिन जब मैं अपनी इच्छा व्यक्त करता था कि नहीं अभी और पढ़ना चाहता हूँ, तो मान गए। फिर जब पीजी की पढ़ाई पूरी हुई तो उन्होंने कहा अब तो सारी पढ़ाई हो गई, अब क्या है, अब शादी करो। तो शादी नहीं करने के बहाने खोजता रहता था मैं। तो मैं फिर कहता था कि नहीं नहीं अभी रुक जाइए, कोई नौकरी करने दीजिए, उसके बाद शादी करिए। तो ये बेरोजगारी के कारण नहीं था, वो परिवेश ही हम लोगों का ऐसा था कि कम उम्र में सबकी शादियां होती थी, तो इसलिए पिताजी भी ऐसा सोचते थे।
जी अच्छा, हम अगर आपके राजनीतिक सफ़र के बारे में कर, बात करते हैं, राजनीतिक करियर के बारे में बात करते हैं, तो उसकी शुरुआत कब से हुई आपकी?
अब देखिए, भारतीय जनता पार्टी में तो मैं 2007 में आया, लेकिन अगर इसकी वास्तविक शुरुआत आप सार्वजनिक जीवन में आदमी आता है तभी राजनीति में आता है। तो जब मैं बस्ती में एपीएन पीजी कॉलेज में अपने ग्रेजुएशन की पढ़ाई कर रहा था, प्रवेश लिया जिस उन्नीस सौ चौरानवे में जब बीए प्रथम वर्ष में प्रवेश लिया, उसी समय मैं दुनिया के सबसे बड़े छात्र संगठन जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की विचारधारा से प्रेरित होकर काम करता है, अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से जुड़ा। और वही जीवन का एक ऐसा मोड़ था, एक टर्निंग पॉइंट था कि वहीं से सार्वजनिक जीवन में प्रवेश हुआ, छात्र राजनीति में प्रवेश हुआ और फिर धीरे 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 सार्वजनिक और राजनीतिक जीवन से रूबरू हुआ। और फिर जब 2007 में औपचारिक रूप से भारतीय जनता पार्टी में आ गया तो प्रत्यक्ष राजनीति में आ गया और 10 साल पार्टी में काम करने के बाद, सात आठ साल काम करने के बाद लगभग 2015 में, 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद मन में ये बात आई, हमारा क्षेत्र बहुत पिछड़ा हुआ था, मेरी जो विधानसभा इटवा है सिद्धार्थनगर की, और मैं जब बात करता था उस पिछड़ेपन की तो लोग कहते थे, कार्यकर्ता वहाँ के कहते थे कि भैया आप इतना सोचते हैं और आप प्रोफेसर भी हैं, आप क्षेत्र के विकास के बारे में सोचते हैं, आपके मन में परिकल्पना भी है कि ऐसे ऐसे होना चाहिए, तो कब तक दूसरों को कोसेंगे, आप खुद आगे क्यों नहीं आते, आप खुद ही विधायक बनिए और क्षेत्र के विकास करने का प्रयास करिए। तो जब ये पब्लिक कहने लगी तो मेरे मन में भी ये विचार आया और फिर मैंने पार्टी से अनुरोध किया कि मुझे अवसर दिया जाए, मैं चुनाव लड़ना चाहता हूं। और पार्टी ने मुझे अवसर दिया और जनता ने आशीर्वाद दिया। पहली बार टिकट मांगा, टिकट मिला, पहली बार चुनाव लड़ा और Uttarpradesh के तत्कालीन विधानसभा के अध्यक्ष के पद पर बैठे हुए व्यक्ति जो छह बार विधायक रह चुके थे, दो बार कैबिनेट मंत्री रह चुके थे, दूसरी बार विधानसभा अध्यक्ष थे, उस पार्टी के उस एक विशेष सामाजिक वर्ग के सबसे बड़े चेहरे थे, उनको हरा करके विधानसभा में आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ।
जी हाँ, क्योंकि आपने देखिए पीएचडी किया है और पीएचडी से अचानक से राजनीति की तरफ आना एक बड़ा वही है, क्योंकि और आपने अभी बोला भी कि आपको प्रोफेसर बनना था और उस तरीके से करना था, फिर अचानक से राजनीति में आना।
अचानक नहीं रहा, मैंने कहा ना, उसकी पृष्ठभूमि उन्नीस सौ चौरानवे में ही शुरू हो गई, जब दुनिया के सबसे बड़े छात्र संगठन से जुड़ गया तो उसकी गतिविधियां तो एबीवीपी जो है वो दलगत राजनीति से ऊपर उठकर काम करता है, लेकिन धीरे धीरे सामाजिक कार्यों में रुचि हो गई और लगने लगा कि नहीं, केवल दूसरों को कोसना ही ठीक नहीं है, खुद आगे आकर के अगर कोई क्षेत्र पिछड़ा है, अपनी विधानसभा पिछड़ी है, तो खुद आके आगे आकर के अपनी भूमिका का निर्वहन करना पड़ेगा। केवल दूसरों की आलोचना करने से समस्या का समाधान नहीं होगा। और पृष्ठभूमि बनती चली गई उन्नीस सौ चौरानवे के बाद से ही, लेकिन गंभीरता आई उसमें 2014 के लोकसभा चुनाव के बाद।
जी। 2007।
14 क्या लोकसभा चुनाव जब हुआ तो क्षेत्र में सक्रिय हो गए इस दृष्टि से अपने विधानसभा क्षेत्र में। मैं तो नौकरी कर रहा था उस समय कुशीनगर में, मेरे गृह विधानसभा क्षेत्र से लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर दूर था, लेकिन धीरे धीरे मन में ये इच्छा आने लगी कि अगर पार्टी अवसर देगी तो चुनाव लड़ेंगे। तो फिर पहले भी गांव आता था, हर महीने पंद्रह दिन पर जब छुट्टी मिलती थी, लेकिन फिर फ्रिक्वेंसी उसकी बढ़ गई, आना जाना शुरू हो गया और फिर अपने क्षेत्र के राजनीतिक पार्टी के गतिविधियों में जिले में आकर के रुचि लेने लगा। पहले तो गोरखपुर सेंटर था, गोरखपुर रहकर काम कर रहा था। धीरे धीरे सक्रियता अपनी विधानसभा क्षेत्र में बढ़ाई और पार्टी ने अवसर दे दिया सत्रह के चुनाव में, आज यहाँ हूँ।
अच्छा सर, बाकी है कि जैसे आपने पहली बार ही आपने चुनाव लड़ा और उसमें आपने एक बहुत भावी प्रत्याशी माता प्रसाद पांडे जी को एक भारी मतों से आपने सपा के प्रत्याशी को आपने हराया था, तो पहली जीत आपको कैसी लगी? मतलब उस टाइम पे कि क्या मतलब आपने एक्सपेक्ट किया था कि इस तरीके से ऐसा होगा कि मैं पहली बार चुनाव लड़ूंगा और मैं उसमें ऐसे किसी शख्स को हरा पाऊंगा?
मैं सच बताऊं तो जब मैं टिकट मांग रहा था, पार्टी का एक निष्ठावान कार्यकर्ता हूं और पार्टी की विचारधारा, पार्टी की नीतियों का अनुसरण करता हूं। पार्टी से कभी कोई अपेक्षा नहीं रही कि पार्टी हमको टिकट मांग जरूर रहा था, लेकिन पूरी तरह से संकल्पबद्ध था कि भले मुझे टिकट ना मिले, जिसको भी मिलेगा, संकल्प ये था कि अपने विधानसभा क्षेत्र में भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को जिताना है, क्योंकि बहुत पिछड़ा हुआ क्षेत्र है और वो विकास की राजनीति करने वाली भारतीय जनता पार्टी के विधायक आएगा तभी होगा। मैं पार्टी में कहता भी था कि मैं भी चुनाव लड़ना चाहता हूं, लेकिन जिसको भी टिकट मिलेगा उसके लिए काम करूंगा। पार्टी ने अवसर दिया, चुनाव लड़ा। तो जैसे मुझे टिकट मिलने की बहुत उम्मीद नहीं थी और टिकट मिल गया, उसी तरह से चुनाव भी जब लड़ रहा था, टिकट मिला, तो मैं ये मानकर नहीं चल रहा था कि मैं विधायक बनने जा रहा हूं।
हालांकि पहली ही बार जब टिकट मिलने के बाद अपने क्षेत्र में पहुंचा और जितना जोरदार स्वागत किया पार्टी कार्यकर्ताओं ने और आम जनता ने, लोगों ने बताया कि कभी किसी प्रत्याशी का पार्टी का टिकट लेकर आने के बाद इस तरह का स्वागत नहीं हुआ। मेरा भाषण हुआ इटवा चौराहे पर, एक घंटे के आसपास जनता खड़ी रही। कई लोग, जब मैंने अपने मन की व्यथा बताई कि क्यों मैं चुनाव लड़ने आया, तो कई लोगों के आंखों में आंसू थे और ऐसे लग रहा था जैसे अपने घर का बेटा कोई बोल रहा हो। और फिर धीरे धीरे हमारा चुनाव प्रचार शुरू हुआ तो लोग कहने लगे कि ये चुनाव जीत रहे हैं, लेकिन मुझे ये कल्पना नहीं थी कि आदरणीय माता प्रसाद पांडे जी तीसरे स्थान पर चले जाएंगे। मेरी लड़ाई तो उनसे रही नहीं गई, हम दूसरे नंबर पर तो बसपा के प्रत्याशी आ गए। ये उम्मीद जरूर मुझे नहीं थी और मैं तो ये सोचकर लड़ रहा था कि ठीक है, परिश्रम करूंगा, इस बार लड़ूंगा, जनता के मन में जगह बनाने की कोशिश करूंगा, फिर आगे मौका मिलेगा। तो ईमानदारी से अगर कहूं तो मेरी जीत मेरे लिए ही अप्रत्याशित थी। मुझे कोई ऐसी उम्मीद नहीं थी कि मैं चुनाव जीत ही जाऊंगा, लेकिन जनता ने आशीर्वाद दिया अच्छे मतों से। उसके पहले वहाँ 2000, 1000, 3000 इतनी वोटों से लोग चुनाव जीतते रहे। मैं 10,000 वोट से चुनाव जीता और जिस बड़ी शख्सियत के सामने लड़ रहा था वो तीसरे स्थान पर चले गए। तो जनता ने बेपनाह प्यार दिया, इसके लिए मैं इटवा की जनता का जब तक जीवित हूँ आजीवन आभारी रहूँगा।
जी, बाकी आप अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद में भी तकरीबन तेरह साल उसमें रहे हैं, उसका अनुभव कैसा रहा?
अच्छा रहा। देखिए, दुनिया का सबसे बड़ा छात्र संगठन है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के विचारधारा से प्रेरित होकर काम करने के कारण, उससे संबद्ध होने के कारण राष्ट्रभक्ति की बातें करने वाला संगठन है। छात्रों के भीतर सकारात्मक आंदोलन करने की प्रवृत्ति करने वाला, देश की परंपरा, संस्कृति और महापुरुषों के सम्मान सिखाने वाला एक ऐसा छात्र संगठन है। सामान्यतया छात्र संगठनों से कोई अपने बच्चों को जोड़ना नहीं चाहता है कि उनको लगता है छात्र संगठन से जुड़ेगा, छात्र राजनीति में जाएगा तो उदंड हो जाएगा। लेकिन अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद एक ऐसा छात्र संगठन है कि जिनके बच्चे उद्दंड होते हैं, पढ़ाई में मन नहीं लगता या लगता है किसी गलत रास्ते पर चले जाएंगे, वो परिवार चाहता है कि उसका बच्चा एबीवीपी से जुड़ जाए ताकि वो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के संस्कारों से, राष्ट्रभक्ति से, सामाजिक संस्कारों से प्रेरित हो। तो मैं सौभाग्यशाली रहा कि दुनिया के सबसे बड़े छात्र संगठन और एक राष्ट्रभक्त संगठन में उन्नीस सौ चौरानवे से लेकर के 2007 तक लगभग काम करने का अवसर मिला। प्रदेश का उपाध्यक्ष रहा, तमाम सारे राष्ट्रीय अधिवेशनों, आंदोलनों और कार्यक्रमों का हिस्सा बना। और मैं ये कहने में मुझे कोई संकोच नहीं है कि आज एक राजनीतिक शख्सियत के रूप में जो भी हूँ, एक जनप्रतिनिधि के रूप में जो भी हूँ, उसमें अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद का और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लोगों के सानिध्य का बड़ा योगदान है।
जी। बाकी आपको जब ये 2019 में योगी सरकार में आपको बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री का एक जिम्मेदारी दी गई, तो इसको आप किस तरीके से देखते हैं?
ये भी अप्रत्याशित ही था, मुझे कोई ऐसी उम्मीद नहीं थी, मन में कोई ऐसी अपेक्षा भी नहीं थी। मैं कभी पार्टी नेतृत्व से या माननीय मुख्यमंत्री जी से आ, मैंने कभी ये कहा भी नहीं कि मुझे मंत्री बनाइए, क्योंकि मैं सोचता था कि मैं तो पहली बार टिकट मांग रहा था, पार्टी ने अवसर दिया, मैं विधायक बना हूं, तो एक विधायक मेरा सौभाग्य था कि मैं उस समय विधायक बना जब केंद्र में हमारी भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार, प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की योगी सरकार, अपने क्षेत्र की जो भी समस्याएं लेकर माननीय मुख्यमंत्री श्री yogiadityanath जी के पास आता था, उनको गंभीरता से सुनते थे। बहुत सारा काम हमारे विधायक रहते हुए उन्होंने हमारे क्षेत्र के लिए किया। हमारे क्षेत्र में कोई राजकीय इंटर कॉलेज नहीं था, कोई राजकीय डिग्री कॉलेज नहीं था, कोई आईटीआई नहीं, पॉलिटेक्निक नहीं, कोई भी टाउन एरिया नहीं, नगर पंचायत नहीं, पशु अस्पताल नहीं। वो सब चीज़ें मंत्री बनने से पहले एक एक करके मैं अपने क्षेत्र की जनता की इच्छाओं को माननीय मुख्यमंत्री जी तक पहुंचाता रहा और सब चीज़ें वो करते गए। तो ऐसी कोई अपेक्षा नहीं थी कि मैं मंत्री बनूंगा, लेकिन जब मंत्रिमंडल का पहला विस्तार हुआ अगस्त 2019 में और मुझे सूचना आई, तो एक बार फिर से मेरे टिकट मिलने और मेरे चुनाव जीतने जैसा ही अप्रत्याशित था। हाँ, जरूर मैं अपने को सौभाग्यशाली समझता हूँ कि श्री yogiadityanath जी जैसे संवेदनशील, विकासशील और 24 घंटे Uttarpradesh के विकास के लिए काम करने वाले मुख्यमंत्री के मंत्रिपरिषद का हिस्सा बनने का अवसर मिला। मैं सौभाग्यशाली हूँ और कोशिश करता हूँ, एक बड़े विभाग की जिम्मेदारी भी उन्होंने सौंपी, बेसिक शिक्षा जैसा विभाग जहाँ डेढ़ लाख से अधिक स्कूल, छः लाख से अधिक शिक्षक, कर्मचारी, हर गांव गरीब मजदूर किसान के बच्चे जहां पढ़ते हैं, एक करोड़ अस्सी लाख से अधिक बच्चे जहां पढ़ते हैं, इतना बड़ा बजट की दृष्टि से प्रदेश का एक तरह से लगभग सबसे बड़ा विभाग, तो ऐसे विभाग की, महत्वपूर्ण विभाग की जिम्मेदारी उन्होंने सौंपी। मैं सौभाग्यशाली समझता हूँ अपने आप को और कोशिश करता हूँ कि हमेशा माननीय मुख्यमंत्री जी और पार्टी नेतृत्व की और जनता की अपेक्षाओं पर खरा उतरने की कोशिश करूं।
बाकी आपको सर, जब ये जिस टाइम पे आपको ये जिम्मेदारी दी गई, तब आपके सामने कौन-कौन सी मुख्य चुनौतियां ऐसी रही थीं जिसका उनको सॉर्ट आउट करने का आपने बीड़ा उठाया था?
देखिए, मैं आपसे ईमानदारी से बताऊं, जिस रात मंत्री बना तो अच्छा लगा, लोगों ने बधाइयाँ दी, लेकिन जब विभाग का बंटवारा हुआ और मुझे बेसिक शिक्षा विभाग मिला तो उस रात मुझे नींद नहीं आ रही थी, क्योंकि एक शिक्षक होने के नाते और एक छात्र संगठन से बरसों तक जुड़ा रहने के कारण शिक्षा क्षेत्र और विशेषकर Uttarpradesh की बेसिक शिक्षा की व्यवस्था से मैं पूरी तरह से भिज्ञ था। मैं जानता था किस तरह की चुनौतियां हैं। यद्यपि कि 2017 में भारतीय जनता पार्टी की योगी सरकार आने के बाद माननीय मुख्यमंत्री जी की शीर्ष प्राथमिकता होने के बाद ऑपरेशन कायाकल्प शुरू हो चुका था, स्कूलों की स्थिति बेहतर की जा रही थी, उनकी अवस्थापना सुविधाएं ठीक की जा रही थी, बच्चों को सुविधाएं दी जाने लगी थी। वो खाकी कलर का एक जेल जैसा ड्रेस हटाकर माननीय मुख्यमंत्री जी ने दो जोड़ी रंगीन ड्रेस कर दिए थे। स्वेटर भी Uttarpradesh देश की पहली सरकार थी जिसने स्वेटर और जूते मोजे देना भी शुरू किया था और शिक्षकों की भर्ती शुरू कर दी थी ताकि गांव गरीब मजदूर किसान के बच्चे जहां पढ़ते हैं उनको भी गुणवत्तापूर्ण शिक्षा मिल सके। लेकिन उसके बावजूद भी आ, यह विभाग तमाम नकारात्मक वजहों के कारण से जाना जाता था, रोज सुर्खियों में रहता था और निगेटिव चीज़ों के कारण रहता था। तो आ, मेरे मन में यही संकल्प आया उस रात, जिस रात सूचना मिली मीडिया के माध्यम से ही कि मुझे बेसिक शिक्षा विभाग मिल रहा है, कि मैं ऐसी कोई कोशिश करूं कि सकारात्मक वजहों से ये विभाग जाना जाए और इस विभाग के कार्यों से आ, सरकार की इमेज भी निखरे, Uttarpradesh की जनता को ये अनुभव हो कि बेसिक शिक्षा विभाग में कुछ अच्छा हो रहा है, कुछ सकारात्मक परिवर्तन हो रहा है। और आज मुझे इस बात का संतोष है कि Uttarpradesh की योगी सरकार जिन कुछ उपलब्धियों के कारण 2022 के चुनाव में जनता योगी सरकार को चुनेगी, पसंद करेगी, उसमें से एक प्रमुख उपलब्धि ये भी होगी कि योगी सरकार ने Uttarpradesh के बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों का कायाकल्प कर दिया। पिछले साढ़े चार साल में सवा लाख से अधिक शिक्षकों की भर्ती की, स्कूलों के पठन पाठन का वातावरण सुधरा, छात्रों को मिलने वाली सुविधाएं सुधरी, मिड डे मील आदि की व्यवस्था सुधरी। आज हर स्कूल की बाउंड्री है, दरवाजे हैं, खिड़कियां हैं, फर्श पर टाइल्स है, हैंड वॉश की व्यवस्था है, किचन शेड है, स्मार्ट क्लास है, फर्नीचर है। एक आमूलचूल परिवर्तन योगी सरकार ने Uttarpradesh की बेसिक शिक्षा में लाया है। आज जन जन में ये चर्चा है। 2017 के पहले जब भी भारत सरकार ग्रेडिंग करती थी तो हम चौथे पांचवें पा, पायदान पर Uttarpradesh स्कूली शिक्षा में पहुंचता था। आज पहली ग्रेड में Uttarpradesh आकर खड़ा है, तो ये हमारे लिए संतोष का विषय है।
अच्छा सर, और ये है कि सुनने में आया था कि जिस टाइम आप स्ट्रगल कर रहे थे, जिस टाइम आप नौकरी और पढ़ाई के दौरान थे, तो उस टाइम पे एक शिक्षा अधिकारी ने आपसे नौकरी लगवाने के उसमें आपसे एक घूस मांगी थी, तो वो क्या है पूरा वाकया?
वाकया ये है कि मैं मेरे मन में तो मैंने जैसे आपसे कहा ग्रेजुएशन की पढ़ाई के दौरान हमारे अध्यापकों हम हमको इतने आदर्श अध्यापक मिले, विशेष करके जो हमारे अर्थशास्त्र विषय के अध्यापक थे, तो मेरे मन में एक इच्छा हो गई कि मुझे भी इन्हीं की तरह उच्च शिक्षा में अध्यापक बनना है, डिग्री कॉलेज में या यूनिवर्सिटी में। तो बहुत और आ, कोई नौकरी करने की इच्छा थी नहीं, लेकिन एक आ, किसान पिता, एक आ, निम्न मध्यम वर्ग की पृष्ठभूमि का परिवार, पिताजी को ये इच्छा होती थी कि जितने जल्दी सरकारी नौकरी में आ जाता तो कमाता, परिवार के लिए भी एक सहारा बनता। तो जब भी कहीं कोई वैकेंसी उनको पता चलती थी, जानते थे, तो मुझे फ़ोन करते थे कि ये तो उस समय जिला स्तर पर प्राथमिक शिक्षा में शिक्षकों की भर्ती होती थी।
और बीटीसी करने के लिए बीटीसी कोर्स होता था। जो भी ग्रेजुएट होते थे लोग, उनकी लिखित परीक्षा होती थी, वो परीक्षा पास करने के बाद लोग बीटीसी करते थे। चूँकि उस समय एक ज़िले में पचास ही एडमिशन होता था बीटीसी के लिए, जिसका बीटीसी में एडमिशन हो जाता था बेसिक टीचर्स कोर्स में, उसको प्राइमरी में कोर्स पूरा करने के बाद नौकरी मिल ही जाती थी। तो पिताजी ने कहा, उस परीक्षा में मैं बैठा और उस परीक्षा में बैठने के बाद लिखित परीक्षा पास कर गया। फिर इंटरव्यू होना था और इंटरव्यू में आ, किसी ने बताया कि जो बेसिक शिक्षा अधिकारी है बीस नंबर के इंटरव्यू में जो आ, हर आ, आ, मतलब जो लोग पैसे देते हैं या रिश्वत देते हैं उन्हीं को नंबर मिलता है और ये सब चीज़ें। तो मैं इस बात मेरे पिताजी इस बात के लिए तैयार थे कि भाई अधिकारी को पैसे दे दिए जाएं और इंटरव्यू में नंबर अच्छा मिल जाए, सिलेक्शन हो जाए, लेकिन मैं इस बात के विरोध में खड़ा हो गया और मैंने कहा कि नहीं, और आ, मैं इस तरह की नौकरी नहीं करूँगा। अपने परिश्रम के बल पर ईमानदारी से बिना किसी रिश्वत और भ्रष्टाचार का भरोसा लिए जब कोई जॉब मिलेगी तभी करूँगा। तो मैं तैयार नहीं हुआ उसके लिए। पिताजी नाराज़ भी हुए क्योंकि एक सामान्य पृष्ठभूमि के पिता को यही था कि बेटे को किसी तरह से नौकरी मिल जाए। हर पिता ये कोशिश करता है। तो ये वही वाकया है, कहीं किसी कार्यक्रम में मैंने उसकी चर्चा कर दी थी कि जिस विभाग में इस तरह की परिस्थितियों का सामना करना पड़ा था, आज संजोग से उसी विभाग का मंत्री हूँ। तो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं ही कोशिश करते हैं कि पूरी पारदर्शिता और भ्रष्टाचार के प्रति जीरो टॉलरेंस के तहत भर्तियां हों। मैं भी वो कोशिश करता हूं और आज मुझे गर्व है इस बात का कि सवा लाख शिक्षकों की भर्ती इस सरकार ने की है, लेकिन कोई भी एक अभ्यर्थी ये सवाल नहीं उठाता है कि किसी भर्ती में किसी को कहीं कोई पैसे देने पड़े हो।
तो अब आप बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री हैं, तो आपके रहते अब किन नियमों को बदला किया है, कौन-कौन सी नई कार्य योजनाएं लाई गई हैं जिसकी वजह से आप जनता की नज़रों में खरे उतर सकते
बहुत सारी चीज़ें हुई हैं योगी सरकार के कार्यकाल में। मैंने कहा मेरे मंत्री बनने से पहले ही ऑपरेशन कायाकल्प माननीय मुख्यमंत्री जी के मार्गदर्शन में शुरू हो चुका था कि भाई स्कूलों का तो पठन पाठन तो बाद में होगा, टीचर तो बाद में आएंगे, पहले वहाँ बैठने की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए, बिल्डिंग अच्छी होनी चाहिए, बच्चों को हाथ धोने की व्यवस्था, पानी पीने की व्यवस्था होनी चाहिए, किचन की व्यवस्था, इन पर पहले से प्रयास कर चुकी थी सरकार। बच्चों की जो सुविधाएं हैं, जो उनका यूनिफॉर्म, जूते, मोजे, स्वेटर, ये सब चीज़ें पहले से चल रही थी। शिक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया पहले शुरू हो गई थी। मैं जब आया तो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया गतिमान थी। मामला न्यायालय में लंबित था, लेकिन सरकार ने प्रयास किया और वो भर्ती प्रक्रिया भी पूरी हुई। कई और चीज़ें हमने आने के बाद शुरू की। हमारे टीचर्स की ट्रेनिंग का प्रोग्राम जो निष्ठा एक कार्यक्रम भारत सरकार का था, उसको हमने लागू किया। दुनिया का सबसे बड़ा टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम कोरोना कोविड के लॉकडाउन के पहले हम आधा कर चुके थे और आधा बाद में हमने ऑनलाइन मोड में उसको संपन्न किया। दीक्षा पोर्टल भारत सरकार का है, जिसमें बच्चों को केवल किताब से ही नहीं पढ़ाते हैं हम, स्मार्ट क्लास के माध्यम से, स्मार्टफोन के माध्यम से, ऑडियो विजुअल कंटेंट के आधार पर ही पढ़ाते हैं। हमारा टीचर वहाँ से कंटेंट डाउनलोड भी कर सकता है बच्चों को पढ़ाने के लिए और अपना कोई कंटेंट, अपना कोई वीडियो बनाकर उस पर अपलोड भी कर सकता है। उसको हमने बड़ी तत्परता से लागू किया और भारत सरकार का दीक्षा दीक्षा पायनियर अवार्ड वो हमारे Uttarpradesh को मिला। हमने हमारे जितने उच्च प्राथमिक विद्यालय हैं सब में फर्नीचर देने की प्रक्रिया तेज की और आज लगभग Uttarpradesh के सभी उच्च प्राथमिक विद्यालयों में फर्नीचर हो चुका है। प्राथमिक विद्यालयों के लिए भी कोशिश कर रहे हैं। जो प्राइमरी और अपर प्राइमरी स्कूल एक ही कैंपस में थे, उनको कंपोजिट स्कूल के रूप में बदल कर, ताकि दो हेडमास्टर, दो मिड डे मील का किचन एक ही जगह पर ये ना हो, हमारी लागत भी कम हो और सुविधा भी हो। अगर किसी एक जगह टीचर कम है, दूसरे जगह ज़्यादा है, तो दोनों कैंपस में लोग मिलकर कर लें, उसको किया। प्रेयर के समय में बच्चों के मेंटल हेल्थ को ध्यान में रखते हुए पंद्रह मिनट का एक योगा का कार्यक्रम लागू किया। सप्ताह में एक दिन नो बैग डे हो, शनिवार के दिन बच्चे बिना बैग के आएँ, किस्से कहानियाँ खेल कूद में पढ़ें, उसको किया। हर रोज कम से कम एक पीरियड गेम का हो, ताकि माननीय प्रधानमंत्री जी का, श्री नरेंद्र मोदी जी का जो ड्रीम प्रोजेक्ट है खेलो इंडिया को बढ़ावा देना, जिसका असर हुआ कि देखिए इस बार ओलंपिक में और पैरा ओलंपिक में कितने पदक हमारे देश को मिले, तो उसको हम बचपन से ही बच्चों में उस प्रवृत्ति को पैदा करें, इसलिए हर रोज एक अंतिम पीरियड गेम का हमने लागू किया। स्कूल मैनेजमेंट कमेटी का गठन किया ताकि गांव के लोग स्कूल की व्यवस्था में अपनी सहभागिता करें, ध्यान रखें। माँ समिति बनाई मिड डे मील की कि जिनके बच्चे स्कूल में पढ़ते हैं, ऐसी छह माताओं की एक कमेटी होगी जो कभी भी जाकर मिड डे मील का जांच कर सकती हैं। मिड डे मील के निरीक्षण के लिए अपने मंडलीय अधिकारी एडीबीसी के नेतृत्व में हमने फ्लाइंग स्क्वाड का गठन किया है कि कहीं भी वो छापा मार के आकस्मिक निरीक्षण करके मिड डे मील की गुणवत्ता देख सकते हैं। स्कूलों में हमने किचन गार्डन बनाया है कि कुछ वहीं के द्वारा उत्पादन की जाने वाली सब्जियां भी किचन में बन सकें और हर स्कूल में एनुअल फंक्शन हो, आकर्षक लगे। हमारे स्कूल, आप देखते हैं बहुत सारे निजी स्कूल में ना उनके पास बिल्डिंग है, ना उनके पास एलिजिबल टीचर्स हैं, फिर भी वहाँ बच्चे जाते हैं क्योंकि वहाँ पिकनिक होता है, एनुअल फंक्शन होता है, तमाम सारा अट्रैक्शन है। तो उसके लिए भी हम लोगों ने प्रयास किया और तमाम सारी ऐसी नई चीज़ें शुरू की ताकि बच्चों में स्कूल में पठन पाठन का कार्यक्रम तो हो ही, उनको आकर्षक भी लगे। दीवारों को पेंट कराया ताकि वो बच्चे बाला पेंटिंग के माध्यम से, प्रिंट रिच क्लासरूम के माध्यम से और पोस्टर्स के माध्यम से कमरे में बैठे बैठे खाली समय में भी वो पढ़ाई कर सकें। स्मार्ट क्लास, हजारों स्कूलों में स्मार्ट क्लास की स्थापना कराई, कंप्यूटर, प्रोजेक्टर और स्मार्ट टीवी के माध्यम से सब चीज़ें कर रहे हैं। लड़कियां जहां पढ़ती हैं कस्तूरबा स्कूलों में, वो केवल आठ तक अभी तक था, गरीब परिवार की बच्चियां उसमें पढ़ती हैं, उनकी इंटरमीडिएट तक की पढ़ाई हो सके, इसलिए साढ़े तीन सौ से अधिक कस्तूरबा स्कूलों का उच्चीकरण हमने किया कि वहाँ इंटर तक की पढ़ाई पूरी हो जाए। गरीब परिवार की बच्ची का अगर वहाँ एडमिशन हो रहा है तो निःशुल्क और पूरी आवासीय व्यवस्था के साथ इंटरमीडिएट तक की वो पढ़ाई कर सके। तो ऐसे तमाम सारे इनोवेशन, तमाम सारी नई चीज़ें हम लोगों ने की है और उसी का परिणाम ये हुआ कि भारत सरकार ने जब 2017 में जो मूल्यांकन किया था 2017 के पहले के आंकड़ों के आधार पर, तो पांचवें पायदान पर हम देश में थे स्कूली शिक्षा के मामले में। हमने बच्चों का असेसमेंट लेने के लिए तिमाही उनका स्टूडेंट असेसमेंट टेस्ट शुरू किया, सेट शुरू किया, ये तमाम सारी चीज़ें शुरू की। तो अभी अभी जो भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय ने आंकड़ा जारी किया उसमें स्कूली शिक्षा में हम पहले पायदान पर पहुंच गए, यानी देश के 10 राज्य जो ग्रेड वन में हैं उसमें हम शामिल हो गए और अब ग्रेड वन प्लस की ओर अग्रसर हैं। तो हमने तमाम सारे जो नौ परिवर्तन किए, नए प्रयोग किए, उसका लाभ अब Uttarpradesh की बेसिक शिक्षा को मिल रहा है।
सर, आप अभी स्मार्ट क्लास की बात कर रहे थे कि स्मार्ट क्लास के थ्रू आपने बच्चों के लिए जो शिक्षा वगैरह सब मुहैया कराई गई थी, लेकिन ये है कि जो प्राथमिक विद्यालय है, जो ग्रामीण क्षेत्र में विद्यालय है, वहाँ पर स्मार्ट क्लास क्या मतलब वहाँ पे प्रॉपर इंटरनेट जैसी सुविधाएं नहीं हैं, वहाँ पे बच्चों के पास, ग्रामीण बच्चों के पास स्मार्टफोन नहीं है, उसके चलते आप लोगों ने कोई स्टेप लिया था?
देखिए, ये कठिनाई तो हम लोगों को उसी समय समझ में आई जब आ, शायद लोगों के लिए अकल्पनीय रहा होगा, जब कोविड का लॉकडाउन हुआ अचानक, तो Uttarpradesh के बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूल जो 90 प्रतिशत से अधिक स्कूल जो गाँव में हैं उनमें ऑनलाइन क्लासेज हो गई, किसी ने कल्पना नहीं की थी। लेकिन मैं बधाई देना चाहता हूँ अपने अधिकारियों को और अपने शिक्षकों को। ट्रेनिंग देने का भी हमारे पास अवसर नहीं था, टोटल लॉकडाउन था, लेकिन ऑनलाइन मोड में ही ट्रेनिंग लेकर के और एक दूसरे से चीज़ों को समझ करके व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से, अन्य माध्यमों से उन्होंने बच्चों को ऑनलाइन होमवर्क दिए। फिर बच्चों बच्चे अपने परिवार के स्मार्टफोन के माध्यम से टीचर्स के पास होमवर्क भेजते थे और उनको चेक करते थे, सब चीज़ें शुरू की। ये कठिनाई है, स्मार्ट क्लासेज की स्थापना हम कर रहे हैं, इंटरनेट की प्रॉब्लम है, लेकिन अब ज़्यादातर हमारे देश में ग्रामीण क्षेत्र में भी इंटरनेट की व्यवस्था है। हर गांव में आप देखिए लोग स्मार्टफोन चला रहे हैं, तो वो स्मार्ट क्लासेज हम जहां लगा रहे हैं बड़ी सफलतापूर्वक वो चल रहे हैं। और आपने देखा उसी समय कोविड के समय में ऑनलाइन क्लासेज में जिनके पास स्मार्टफोन नहीं है वो भी कैसे उससे जुड़ सकें, इसलिए हमने 9 बजे से 1 बजे तक का मतलब 4 घंटे का टाइम स्लॉट दूरदर्शन पर लिया, दूरदर्शन पर भी कक्षाएं चलाई, ये सब सारी कोशिशें की है। और जहां तक है इंटरनेट का सवाल, तो अब ग्रामीण क्षेत्र में भी हमारे देश में इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध है। अभी तो सरकार फाइबर नेटवर्क बिछा रही है, गांव-गांव तक फाइबर ऑप्टिक्स के केबल जा रहे हैं, तो आने वाले दिनों में नेटवर्क की प्रॉब्लम का और भी समाधान होने वाला है, तो उसकी भी मदद हम लेंगे।
बाकी सर, आपने एक प्रेरणा ऐप भी, एक प्रेरणा ऐप पे भी बात की थी, तो क्या है वो प्रेरणा ऐप और किस तरीके से काम करता है?
देखिए, प्रदेश की योगी सरकार ने सभी विभागों को डिजिटल बनाने का मिशन शुरू किया है। हमारे विभाग ने भी बढ़ चढ़ करके उसमें हिस्सा लिया। हमने मानव संपदा पोर्टल लागू किया। पूरा एक प्रेरणा, एक पूरा टेक्निकल फ्रेमवर्क है, यानी पूरी तकनीकी व्यवस्था जो विभाग की है वो प्रेरणा नाम से जानी जाती है। मानव संपदा पोर्टल पर आज हमारे हर शिक्षक कर्मचारी का डेटा उपलब्ध है। फर्जी शिक्षकों की एक बड़ी समस्या हमारी सरकार आने से पहले 2017 से पहले रही है, लेकिन हम जब से Uttarpradesh में योगी सरकार आई है एक भी फर्जी नियुक्ति नहीं हो सकती। पहले जो लोग फर्जी नियुक्ति जो हो गई है उनका भी पोर्टल पर जब डेटा अपलोड कर रहे हैं और कहीं भी किसी एक सर्टिफिकेट पर कोई दो व्यक्ति अगर कर रहे हैं नौकरी तो वो तुरंत पकड़ में आ जा रहे हैं, उसकी जांच हो रही है और वो बर्खास्त हो रहे हैं, उनके खिलाफ उनकी अब तक की सैलरी की रिकवरी के लिए एफआईआर हो रहा है। तो हमने मानव संपदा पोर्टल अडाप्ट किया, दीक्षा पोर्टल अडाप्ट किया, निष्ठा का पूरा मॉड्यूल ऑनलाइन। आज हमारा टीचर उसको सीएल भी लेना है तो अपने मोबाइल से वो मैसेज करता है, ऑनलाइन एप्लीकेशन उसकी सबमिट होती है और सीएल, जीपीएफ, पेंशन, एरियर, जितना जितनी व्यवस्थाएं हैं वो सब आजकल हम लोगों ने ऑनलाइन कर दिया है। तो ये पूरा जो टेक्निकल सिस्टम है वो सिस्टम को प्रेरणा टेक्निकल फ्रेमवर्क के नाम से जाना जाता है। आज हमारा विभाग प्रदेश के हाईटेक विभागों में से है जहां पेपरलेस वर्क ज़्यादा होता है, ऑनलाइन वर्क हो रहा है, बहुत सारा काम हम इस रूप में कर रहे हैं। हमने सैलरी और इन सब चीज़ों के भुगतान के लिए भी पीएफएमएस सिस्टम को लागू कर दिया है। अभी हम अपने एक एक स्टूडेंट का डेटा, मतलब हर स्टूडेंट का आधार कार्ड बनवाने के अभियान में लगे हुए हैं। अभी आप देख रहे हैं हम जो बच्चों को अभी तक सुविधाएं मिलती थी, यूनिफॉर्म या जूते, मोजे, स्वेटर, जिसमें कई बार शिकायतें होती थीं कि क्वालिटी अच्छी नहीं है या समय से मिल नहीं रहा है, तो उसके लिए हम डीबीटी करने जा रहे हैं। सीधे अभिभावकों के खाते में पैसा भेजने जा रहे हैं और गार्जियन सरकार के उस पैसे को लेकर के अपने बच्चों की साइज के हिसाब से, अगर उनकी इच्छा हो तो उसमें अपनी ओर से भी धन मिला करके और अच्छा करके वो खरीद सकते हैं। ये स्वतंत्रता अभिभावकों को देने जा रहे हैं।
मतलब आपने उसमें कुछ ये चीज़ कहा है कि अगर पेरेंट्स और चाहते हैं तो उसमें आप एक मिनिमम अमाउंट इशू करेंगे।
हाँ, हम हम एक मानक बना देंगे कि इस तरह का ड्रेस होना चाहिए, इस तरह की क्वालिटी होना चाहिए। कोई अभिभावक सक्षम है और उसमें अपना भी योगदान करना चाहता है तो स्वागत है।
जी बिल्कुल, बहुत अच्छा है। बाकी सर आपने एक बार कुछ टाइम पहले एक आपने एक स्टेटमेंट दिया था कि सरकारी स्कूल के परिसर में शौचालय नहीं बनने के लिए आपने एक स्टेटमेंट दिया था, तो उसके पीछे क्या कारण था?
नहीं, बात नहीं थी। हमारे हर स्कूल में अनिवार्य रूप से शौचालय है। हमारे जितने भी स्कूल हैं उन स्कूल कैंपस में हमारे बच्चों के लिए, हमारे शिक्षकों के लिए शौचालय है। बल्कि अब तो हम जो हमारे दिव्यांग बच्चे हैं वो भी कैसे स्कूल के बरामदे में चढ़ सकें और कैसे शौचालय तक जा सकें, तो उसके लिए हम रैंप भी बनाने का आदेश, 18 पैरामीटर जो हमने कायाकल्प के दिए हैं उसमें से एक ये भी है। लेकिन बीच में गाँव में, गाँव की जनता के लिए हमारी केंद्र और प्रदेश सरकार की योजना सामुदायिक शौचालय की है कि हर गांव में एक सामुदायिक शौचालय भी होना चाहिए, ताकि गांव में शादी विवाह होता है या कहीं पर सार्वजनिक रूप में लोग एकत्र होते हैं तो उनको सुविधा हो। तो वो बहुत सारे प्रधानों ने जमीन कहीं खोजनी ना पड़े तो आसान तरीका उनको लगा कि स्कूल कैंपस में जमीन है तो वहाँ पर सामुदायिक शौचालय बना दें। उसके लिए हमने मना किया था, क्योंकि स्कूल तो नौ बजे से तीन बजे चार बजे तक स्कूल का एक टाइम होता है, तो स्कूल खुलने से पहले कोई शौच कैसे जाएगा, स्कूल बंद होने से बाद में कैसे जाएगा। दूसरे वो स्कूल का परिसर, उसकी साफ सफाई, उसकी जिम्मेदारी स्कूल प्रशासन पर होती है। फिर गांव का जो सार्वजनिक शौचालय होगा उसकी देखभाल कौन कैसे करेगा। तो इसने इसके नाते मैंने कहा था कि गांव का सार्वजनिक शौचालय स्कूल कैंपस में ना बनाया जाए, अगर जमीन उपलब्ध है तो स्कूल से बाहर बनाया जाए।
जी, बाकी अभी आप बात कर रहे थे फर्जी शिक्षकों के मकड़ जाल को निकालने की बात कर रहे थे, उस पर आपने क्या कार्रवाई की थी, किस तरीके से उस पर रोकथाम की जा रही है, किस तरीके से उनको पकड़ा जा रहा है?
असल में हमारी भारतीय जनता पार्टी योगी सरकार आने से पहले Uttarpradesh में सपा बसपा के शासनकाल में बहुत सारे फर्जी नियुक्तियां हुई। एक एक आदमी के डॉक्यूमेंट पर कई टीचर बन गए, नाम बदलकर, पैन कार्ड बदलकर, ये सब सारी चीज़ें थी, शिकायतें आती थी। हमारी सरकार बनते ही माननीय मुख्यमंत्री जी ने तुरंत आदेश दिया एसटीएफ और एसआईटी को जांच करने को कि ऐसे सारे मामले जो संदेहास्पद हैं उनकी जांच की जाए, और ऐसे हजारों लोग उसके पकड़ में आए हैं, उनके कोई निर्दोष भी किसी व्यक्ति का नुकसान ना हो भी नहीं करते हम, लेकिन फुल प्रूफ जब जांच हो जाती है और ये साबित हो जाता है कि किसी की नियुक्ति फर्जी है तो हम उसको बर्खास्त भी करते हैं और अब तक जो उन्होंने वेतन लिया है उसकी रिकवरी भी करते हैं, एफआईआर भी कराते हैं। सारी प्रक्रिया चल रही है। और आ, हमारी योगी सरकार में तो एक भी कोई फर्जी नियुक्ति नहीं हो सकती, इतनी फुल प्रूफ व्यवस्था है। पहले जो हुआ है उसको ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे लोगों को बाहर निकालने का प्रयास कर
बाकी है कि सर काफ़ी समय से वो उनहत्तर हज़ार शिक्षकों की भर्ती के लिए लगातार संघर्ष चल रहा है, उसके लिए क्या निस्तारण निकाला गया है कि किस समय वो पूरा किया जाएगा, क्योंकि अभी भी हाल ही में अभी।
रहे हैं। हो गया उनहत्तर हजार उनहत्तर हजार भर्ती की प्रक्रिया सफलतापूर्वक पूरी हो गई। बीच बीच में अभ्यर्थी कोर्ट जाते रहे कि न, न किसी बातों को लेकर, लेकिन माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने सरकार का जो तरीका था, सरकार ने जो कटाफ तय किया था, सरकार ने जो मेरिट बनाई थी, उन सबको सही ठहराया और बड़ी सफलतापूर्वक हमारी उनहत्तर हजार की भर्ती प्रक्रिया पूरी हो चुकी है।
अच्छा, और सर अभी जो आने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर जो विपक्षी पार्टियां हैं वो लगातार प्रदर्शन कर रही हैं, रैलियां कर रही हैं, उससे आपको क्या लगता है कि आप भाजपा को इससे नुकसान होगा या फायदा होगा?
देखिए, जो Uttarpradesh के विपक्षी दल हैं वो जब चुनाव की अधिसूचना जारी होने वाली होती है तब वो अचानक बरसाती मेढक की तरह से ऊपर आ जाते हैं। हमारे हम लोगों को इसकी चिंता इसलिए नहीं है क्योंकि भाजपा पूरे पाँच साल जनता के बीच में काम करती है। आपको ध्यान होगा, भाजपा विपक्ष में रहती है तो लगातार जनता के मुद्दों को लेकर जनता के बीच रह करके सड़क पर उतरकर संघर्ष करती है, और जब भाजपा सत्ता में रहती है तो सरकार की योजनाएं, कल्याणकारी योजनाएं, चाहे वो मोदी सरकार की हो चाहे योगी सरकार की हो, वो योजनाएं कैसे लाभार्थियों तक पहुंचे, जरूरतमंद तक लोगों तक पहुंचे, उसको लेकर भी भाजपा जनता के बीच होती है। पहली ऐसी पार्टी है जो सत्ता में रहकर भी विपक्ष से ज़्यादा जनता के बीच में रहती है। अभी कोविड काल में देखा आपने कि जब सारे विपक्षी नेता उस समय नजरबंद थे, केवल ट्वीट ट्वीट का खेल खेल रहे थे, उस समय भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष से लेकर बूथ अध्यक्ष तक हर व्यक्ति जनता के बीच में था, लोगों की जांच करा रहा था, लोगों तक राशन पहुंचवा रहा था, मास्क पहुंचा रहा था, सैनिटाइजर पहुंचा रहा था, भोजन के पैकेट बांट रहा था। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत जो निःशुल्क अनाज का वितरण हो रहा है, वहां कोटे के राशन की दुकानों पर खड़े होकर मदद कर रहा था। तो जनता ये सब जानती है। अभी अभी Uttarpradesh के कई जिलों में बाढ़ आई, तब भी भारतीय जनता पार्टी के लोग, हम सब लोग पानी में घुस घुस करके नदी के किनारे पहुंच करके बोट से, ट्रैक्टर से, साइकिल से, मोटरसाइकिल से जनता के बीच पहुंचे। तो जनता के सुख दुख में हमेशा भाजपा खड़ी रहती है। इसलिए चुनाव के समय में भी जनता का प्यार, आशीर्वाद हमको मिलता है। इसलिए लगातार हम हर चुनाव जीत रहे हैं। और विपक्ष जो कर रहा है वो राजनीतिक दल होने की मजबूरी है, चुनाव लड़ना है तो उनको भी ये सब करना है, लेकिन उनको भी पता है कि Uttarpradesh में दाल गलने वाली नहीं है।
क्योंकि सर अभी हाल ही में, क्योंकि अभी महंगाई को लेकर, बेरोजगारी को लेकर, सुरक्षा को लेकर काफ़ी जो विपक्षी दल हैं उन्होंने काफ़ी एक हल्ला सा बोल रखा है, तो उसकी वजह से लोग भी काफ़ी, जैसे पेट्रोल और डीजल की बात करते हैं, गैस सिलेंडर्स की बात करते हैं, तो वो इस टाइम बहुत चरम पर है, लोग इससे भी परेशान हो ही रहे हैं। तो इससे लगता है कि मतलब अभी अपकमिंग जो 2022 का चुनाव है उसमें भाजपा स्टैंड कर पाएगी?
नहीं, देखिए, सामान्य चीज़ों में कोई महंगाई का विषय नहीं है। कुछ चीज़ें जो जिनको हम बाहर से आयात करते हैं, जिनका उत्पादन हमारे देश में नहीं होता है या बहुत कम होता है, चाहे वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स हों, चाहे वो डीजल हो, चाहे एलपीजी गैस है, तो इसके नाते इनकी कीमतें हमारे देश के लोग अब पर्याप्त मैच्योर हैं, समझते हैं इन बातों को कि जब भी अंतर्राष्ट्रीय, आप देखेंगे दुनिया के कई देशों में तो बहुत ज़्यादा ये कीमतें हैं, हमारे देश की सरकार ने तो फिर भी बहुत नियंत्रित किया हुआ है। तो जब भी अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पेट्रो प्रोडक्ट्स की कीमतें बढ़ती हैं तो वो सभी देशों में बढ़ती हैं, वो एक फेज होता है। कल को वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जब कच्चे तेल और कच्चे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की जब कीमतें कम होंगी तो यहाँ भी कम हो जाएंगी। शेष अन्य वस्तुओं में कोई महंगाई की बहुत बड़ी समस्या नहीं है और देश की जनता देख रही है कि किस तरह से मोदी योगी सरकार ने हर गरीब के घर में निःशुल्क गैस कनेक्शन पहुंचाया है, हर किसान को सम्मान निधि साल के छः हज़ार रुपये दे रहे हैं, किसानों की आमदनी बढ़ाने का प्रयास किया है, गेहूं धान की खरीद को सफलतापूर्वक संपन्न किया है। कैसे अभी अभी योगी सरकार ने गन्ने की कीमत पच्चीस रुपये प्रति कुंतल बढ़ाई है, कानून व्यवस्था की स्थिति ठीक की है, महिलाएं आज बेखौफ रात को बारह बजे भी कहीं किसी कार्यक्रम में, किसी फंक्शन में और या अपने काम पर आ सकती हैं, जा सकती हैं। किस तरह से संगठित अपराध, माफिया गिरोह नेस्त नाबूद हो गए हैं Uttarpradesh में। किस तरह से मोदी योगी सरकार ने मिल करके हर गांव में हर घर तक बिजली पहुंचाई है, हर गरीब आदमी का केंद्र सरकार ने खाता खुलवाया, प्रधानमंत्री आवास सबको 2022 तक सबको आवास देने के लिए, और जो प्रधानमंत्री आवास के क्राइटेरिया में नहीं आते ऐसे लोगों को मुख्यमंत्री आवास उपलब्ध कराया जा रहा है। आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत जो भारत सरकार का है उसमें गरीब लोगों को 5 लाख रुपए तक के इलाज की व्यवस्था, और जो उस नेट से छूट रहे हैं उनको मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत आच्छादित करना। तो तमाम सारे ये जो काम हैं, किसान, नौजवान, महिला स्वयं सहायता समूह के माध्यम से केंद्र और प्रदेश सरकार ने मिल करके आज हर घर की महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने का जो प्रयास किया है, हर घर की महिला के बटुए में आज अपनी अपना कमाया हुआ धन है वो अपने आप को आत्मनिर्भर महसूस कर रही है। तो शिक्षा, स्वास्थ्य, कोविड काल में आपने देखा है किस तरह से हमारे देश में उस समय हमारे प्रदेश में एक भी लैब नहीं था कि हम कोविड का टेस्ट करा सकें। आज हर जिले के हर जिला अस्पताल में नहीं, कई सीएचसी में कोविड जांच के सेंटर हैं। हर जिला अस्पताल में आज ऑक्सीजन के प्लांट हैं। हर जिला अस्पताल में आज आईसीयू है, पीकू है। तो हर क्षेत्र में पिछले साढ़े चार साल में Uttarpradesh की योगी सरकार ने पाँच लाख नौजवानों को प्रत्यक्ष रूप से सरकारी नौकरी दी है। निवेश बढ़ा है, प्रदेश का औद्योगिकरण बढ़ा है। तो हर क्षेत्र में जो काम किया है, चाहे केंद्र सरकार ने चाहे प्रदेश सरकार ने, जनता उसको देख करके निर्णय लेने वाली है। और मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं कि 2022 में Uttarpradesh में भारतीय जनता पार्टी की सरकार पिछली बार से अधिक सीटों के साथ आएगी।
सर, अभी जैसे सपा एंड सुभाषपा का गठबंधन हुआ है, तो किस तरीके से लगता है कि वो भाजपा के लिए चुनौती बनेगा?
देखिए, अवसरवादी लोगों को जनता बहुत नकारती है कि आप पिछली बार जिन नीतियों के साथ भारतीय जनता पार्टी के साथ आए, आखिर भाजपा ने उसमें किस ऐसी नीति को छोड़ा जिसके नाते आप साथ चले गए। अब देखिए, भाजपा दु, दुनिया, देश ही नहीं दुनिया का सबसे बड़ा दल है इस समय। तो इतने बड़े दल से कोई सौदेबाजी नहीं कर सकता है, कोई ब्लैकमेल नहीं कर सकता है, मुझे इतनी सीटें चाहिए, इतना ये चाहिए। गठबंधन का एक धर्म होता है। गठबंधन कुछ न्यूनतम साझा कार्यक्रमों के आधार पर होता है, सिद्धांतों के आधार पर होता है, विचारों के आधार पर होता है। अब वीडियो चल तो रहा है सोशल मीडिया में कि पिछली बार आदरणीय ओम प्रकाश राजभर जी ने समाजवादी पार्टी और ओम प्रकाश अखिलेश यादव जी के लिए किस तरह के शब्द प्रयोग किए थे और फिर कैसे सत्ता की साझेदारी, वो भी सपना पूरा होने वाला नहीं है। वहां जाकर सत्ता में साझेदारी मिल जाती तो सत्ता ही नहीं आनी है उनकी, तो साझेदारी कहाँ से होगी। तो इस तरह की अवसरवादिता को Uttarpradesh की जनता नकार देगी निश्चित रूप से।
सर, आपको क्या लगता है कि इस बार भाजपा किस तरीके के मुद्दों को लेकर 2022 में उतरेगी?
भारतीय जनता पार्टी अपने केंद्र की मोदी सरकार की उपलब्धियां, घर तक घर सबको आवास, सबको बिजली, सबको शौचालय, किसान सम्मान निधि, सबको निःशुल्क गैस कनेक्शन, किसानों की आमदनी दुगनी और जो हवाई अड्डों की सुविधा, हवाई चप्पल वाले को भी हवाई जहाज पर उसकी यात्रा को सुगम बनाना, कश्मीर में धारा 370 हटना, भगवान श्री राम की जन्मभूमि पर भव्य मंदिर का निर्माण होना, तीन तलाक के कानून हटना, चीन और पाकिस्तान को मुंहतोड़ जवाब देना, ये सारे केंद्र सरकार के मुद्दे और पिछले साढ़े चार साल में Uttarpradesh की योगी सरकार की उपलब्धियां, जो शानदार और सुदृढ़ कानून व्यवस्था, 24 घंटे बिजली की व्यवस्था, प्रदेश में सड़कों का जाल, बेसिक माध्यमिक से लेकर उच्च शिक्षा तक पूरे शिक्षा क्षेत्र का कायाकल्प, चिकित्सा क्षेत्र का कायाकल्प, स्वास्थ्य की सुविधाएं, ये तमाम सारे केंद्र की 48 योजनाओं में आज Uttarpradesh की सरकार नंबर एक पर है। नौजवानों को रोजगार, यूपी इन्वेस्टर्स मीट के माध्यम से Uttarpradesh का औद्योगिक विकास, इन सब मुद्दों को लेकर अपने मुख्यमंत्री का एक ईमानदार और कर्तव्यनिष्ठ और परिश्रमी चेहरा, इन सब चीज़ों को लेकर के हम लोग जनता के बीच में जाएंगे और निश्चित रूप से भारी मतों से जीत कराएंगे कराएंगे।
और आपकी सर क्या कार्य योजना रहेगी अगर भविष्य में आपकी पार्टी आती है तो, सत्ता में रहती है तो?
जो योजनाएं हम लोगों ने शुरू की हैं और उनको पूर्ण करना, उनको और आगे बढ़ाना, Uttarpradesh को देश के नंबर एक राज्य के रूप में स्थापित करना, Uttarpradesh को एक औद्योगिक राज्य के रूप में स्थापित करना, Uttarpradesh के इंफ्रास्ट्रक्चर को और भी बेहतर करना, बिजली की व्यवस्था को और भी सुदृढ़ करना ताकि एक मिनट के लिए भी बिजली जाने की नौबत ना आए, Uttarpradesh को एजुकेशन का हब बनाना, Uttarpradesh को के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को इतना मजबूत बनाना। आपने देखा किस तरह से आज़ादी के बाद जिस Uttarpradesh में केवल 12 मेडिकल कॉलेज हो पाए थे, आज लगभग 30 मेडिकल कॉलेज संचालित हो रहे हैं और हर जिले में एक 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 जिला एक मेडिकल कॉलेज के लक्ष्य को लेकर योगी सरकार काम कर रही है। एक जनपद एक उत्पाद योजना के अंतर्गत जो हर जिले में वहीं पर रोजगार उपलब्ध कराने का जो प्रयास हो रहा है ताकि हमारे नौजवानों को कहीं भी माइग्रेट करने की जरूरत ना पड़े, कहीं घर छोड़कर जाना ना पड़े। तो इन सब योजनाओं को और भी तत्परता से लागू करना, कई और मेट्रो सिटीज तक मेट्रो रेल को पहुंचाना, अयोध्या, काशी, मथुरा और चित्रकूट जैसे हमारे जो पर्यटन स्थल हैं, प्रयागराज, इन सब को और भी दुनिया के विश्व स्तरीय शहरों के रूप में स्थापित करना, Uttarpradesh के गांवों तक सभी बुनियादी सुविधाएं और अत्याधुनिक सुविधाएं, इंटरनेट का नेटवर्क, ये सब उपलब्ध कराना, यही सब एजेंडा अगली बार के कार्यकाल में हम लोगों की सरकार का रहेगा।
आपकी कार्य योजना क्या रहेगी?
अब मेरी कार्य योजना देखिए, मेरे विधानसभा क्षेत्र में तो आ, कुछ नहीं था। मैं कहता था कि भाई राजकीय लिखा हुआ कुछ मिलता नहीं है, और आज हमारे इसी सरकार के साढ़े चार साल के कार्यकाल में वहाँ राजकीय इंटर कॉलेज बनकर तैयार है, राजकीय डिग्री कॉलेज, राजकीय आईटीआई, राजकीय पॉलिटेक्निक तीनों निर्माणाधीन है। हमारे एक ब्लॉक में पशु अस्पताल नहीं था, वो बन गया, काम हो रहा है। एक मिनी स्टेडियम और रोडवेज के बस स्टेशन का मामला प्रक्रिया में है, जल्दी ही वो सपना भी पूरा हो जाएगा। कोई फायर स्टेशन हमारे क्षेत्र में नहीं था, उसके लिए ज़मीन मिल गई है, प्रक्रिया चल रही है, जल्दी उसकी भी स्थापना हो जाएगी। और आ, बहुत सारी सड़कें नई बनी हैं, बहुत सारी सड़कों का चौड़ीकरण हुआ है। अगले कार्यकाल में आ, मैं कोशिश करूंगा कि कुछ इंडस्ट्रियल यूनिट्स, कुछ औद्योगिक इकाइयां हमारे विधानसभा क्षेत्र में स्थापित हों, ताकि हमारे क्षेत्र के, हमारे जनपद के नौजवानों को रोजगार मिले। कुछ स्किल डेवलपमेंट के इंस्टीट्यूट की स्थापना हो सके। कुछ और जो सड़कें कुछ रह गई हैं अगर जिनको चौड़ीकरण होना है वो चौड़ी हो, कुछ सड़कों का स्टेटस बढ़ाना। बहुत सारे पुल वगैरह बने हैं, लेकिन इस बीच जो जनता की मांग आएगी कुछ उनके निर्माण के लिए, और जो आधुनिक सुविधाएं किसी भी विकसित क्षेत्र में होती हैं वो कैसे हमारे इटवा तक भी पहुंचें, सिद्धार्थनगर तक पहुंचें, उसके लिए कोशिश करूंगा निश्चित रूप से।
बाकी आपको अगर बेसिक shiksha vibhag के अलावा कोई विभाग देने की बात की जाए तो आप कौन से विभाग में और काम करना?
देखिए, ये, ये तो मुख्यमंत्री का विशेषाधिकार होता है, जो भी विभाग मिलेगा आ, कोई ऐसा रिजर्वेशन नहीं है। अगर अवसर मिला फिर मंत्रिपरिषद का हिस्सा बनने का, तो जो भी विभाग मिलेगा पूरी ईमानदारी, कोई विभाग कम या ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होता। किसी देश या किसी प्रदेश के लिए जितना महत्वपूर्ण शिक्षा होता है, उतना ही कृषि होता है, उतना ही सहकारिता होता है, उतना ही ग्रामीण विकास होता है। हर विभाग अपने आप में महत्वपूर्ण होता है। विभाग कोई भी मिले, पूरी ईमानदारी से कोशिश करूंगा कि उस विभाग के माध्यम से सरकार की उस विभाग की योजनाएं जरूरतमंद लोगों तक पहुंच सकें और सरकार को यश मिल सके। प्रदेश का गरीब आदमी हमारी सरकार को, हमारी पार्टी को, हमारे मुख्यमंत्री को आशीर्वाद दे, इस तरह की कोशिश करूंगा।
सर, आखिर में चाहेंगे कि आप हमारे चैनल के माध्यम से आम जनता को एक संदेश दें।
आ, बिल्कुल, मैं prime TV देखने वाले सभी दर्शकों को आ, ये कहना चाहूँगा, अपील करना चाहूँगा, उनसे प्रार्थना करना चाहूँगा कि आप पिछले सात साल के केंद्र के भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार के कार्यों को देखिए, पिछले साढ़े चार साल में भारतीय जनता पार्टी की Uttarpradesh की योगी सरकार के कार्यों को देखिए, और पिछले जो सपा, बसपा और कांग्रेस की सरकारें रही हैं उनसे तुलना करिए और इस तुलनात्मक अध्ययन के आधार पर आप निर्णय लीजिए। और जो Uttarpradesh के विकास का जो अभियान चल रहा है, जो मिशन रोजगार चल रहा है, जो ऑपरेशन कायाकल्प चल रहा है, जो मोदी योगी सरकार मिलकर के इस देश को और इस प्रदेश को एक उत्तम प्रदेश बनाने का प्रयास कर रहे हैं, उसमें सहभागी बनिए। अब तक जैसे आपने आशीर्वाद दिया है वैसे ही आशीर्वाद दीजिए 2022 के चुनाव में भी, और 2022 में भी एक बार फिर से डबल इंजन की सरकार Uttarpradesh में बने, इसके लिए मैं अपनी ओर से प्रार्थना करता हूँ।
आज के prime TV के शो शख्सियत में हमने बात की बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री Satish dwivedi जी से। हमने उनसे उनके जीवन के सफर में जाना, किस तरीके से आज तक का उनका सफर रहा है। उम्मीद है आपको उनके सफर की जानकारी काफी पसंद आई होगी। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नई शख्सियत के साथ में। तब तक आप देखते रहिए prime TV. नमस्कार।